आज मैं बीफ पाई की रेसिपी बनाओंगी उसके लिए मैं यहां पर बीफ पाई बड़े साइस का पाई यूज कर रहे हूं एक जग पानी, पांच अदर हरी मिर्च, एक बड़े साइस का टमाटर, वन टेबल स्पून सुरफ मिर्च, वन टी स्पून पीश्वी हल्दी, वन टी स्पून नमक, वन लाण हाफ टेबल स्पून अद्रक लसन का पेस्ट और दो मीडियम साइस की प्यास प्रेशर कुकर में मैंने पाया अड़ कर दी हैं, इसके अंदर मैं अंगेन अड़ कर दोंगी, हरी मिर्च, टमाटर, अद्रक लसन का पेस्ट, नमक, अल्दी, सुरक मिर्च, और एक जग पानी, और अब मैं इसका प्रेशर लगा दोंगी, अच्छे से मैं मिक्स कर दोंगी पहले, और अब मैं इसका प्रेशर लगा दोंगी, पूरे 15 मिंट का मैंने इसे प्रेशर लगा था, कि देखें इसमें थोड़ खोड़ा पानी है, और वैसे भी यह कच्छे हैं, इसके अंदर में एक मग और पानी आड़ करोंगी, इस पानी को मैंने पर दे नीम गरम कर लिए, ठंटा पानी आड़ नहीं करना इसमें, फिर य आड़ हो जाएंगे, और इसे अच्छे से हिला के मैं इसका अगेल प्रेशर लगा दूँगी, आदे घंटे के बाद मैं इसका प्रेशर उतार दूँगी, यह देखें, इसका पानी फुच्छ पोग गया, अब मैं इसके इंदर कुकिंगो लेट कर दूँगी, और इसे इच्छे से भून लोगी, पहले मैंने इसे पन्दा मिंट का प्रेशर लगाया था, और अभी वो कच्छे थे पाए, इसे मैंने इसके अंदर अगेन पानी डाल के गरम, अदे खंटे का ओर प्रेशर लगा दिया, और अब मैंने इसके अंदर ब्रेशर खोली है, यह बन गया, इसके अंदर मैंने कोपिंगो लाइट कर दिया, और अब मैं इसे इच्छे से बहून लोगी, फिर मैं इसके इंदर ग्रैवी के लिए पानी आइट कर दोंगी, एक तो फिर हम इसके अगें प्रेशर लगा दें, इसका फानी बॉलना शुरू हो गया है, मैंने इसका दो दफार पहले प्रेशर लगाया था, यह रिखें यह तकरीबन गल चुका है, बस अब हम इसकी ग्रैवी त्यार करने के लिए अगें प्रेशर नहीं लगाएंगे, इसक मज़े की रेसिपी आप इसे ट्राइ कीजिएगा, इसके मैं अब कुसूरी सुखी में तीयूज कर रही हूं, इसके खुश्ब हो जाती है, इसे डालते फोरन इसका प्रेशर लगा दोगी मैं थोड़ देर के लिए, बीफ पाई की रेसिपी बनके त्यार है, आप इसे ट्र अब कर दो दोगी मैं अब कर दोगी मैं थोगी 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 मै